अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब? तो आज लंच के लिए बना रही हूँ मैं rajma और ये किस तरह से बना चलिए तो मैं फुल रेसिपी आपको दिखाती हूँ और ये बहुत ज़्यादा इजी रेसिपी है। तो मैं हूँ Arshi Tarannum और हमेशा की तरह एक न्यू रेसिपी लेके आई हूँ आप लोगों के लिए। तो मैंने क्या किया है, rajma में सबसे पहले ऑयल गरम कर लिया है, उसमें सारे गरम मसाले डाले हैं और प्याज डाली है। तो हमारे पास जो है हाफ़ के जी rajma है, उसके लिए मैंने चार प्याज प्याज ली थी और उनको काट कर पीस कर नहीं डालना है, काट कर ही मैं फ्राई कर रही हूँ, ठीक है। फिर मैं लूँगी टमाटर, टमाटर काट लेंगे और आधा किलो rajma में डलेंगे तीन टमाटर। तो दो तो मैं ऐसे ही डाल रही हूँ और दो टमाटर मैंने पीस कर रख दिए थे। पता है मैंने चटनी जो बनाई थी ना दो टमाटर की, वो बच गई है, तो वो मैं इसमें डालने वाली हूँ, क्योंकि वेस्ट नहीं करना है ना, यूज़ भी करना है चीज़ों को, वरना आप डालेंगे तीन टमाटर, ठीक है, अगर आपके पास चटनी नहीं है। मैंने कल बनाई थी ना बिरयानी के साथ चटनी, तो वो बच गई है, तो वो इसमें डाल दूँगी मैं। तो टमाटर डालने के बाद आप डालेंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको मसाले को भून लेंगे बहुत ही बढ़िया। फिर अब इसमें क्या-क्या स्पाइसेस डालने हैं देख लीजिए। नमक, हल्दी, हल्दी थोड़ी सी डलेगी, लाल मिर्च और धनिया, दो चम्मच धनिया डालिएगा, ठीक है। और मिर्च कितनी डालनी है, तो अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो ज़्यादा मिर्च डाल दीजिएगा, ठीक है। अ, फिर उसके बाद rajma को वॉश कर लिया है। अब टाइम आ गया है rajma डालने का। पता है आप उसको उबालिएगा नहीं, अलग से बॉईल नहीं करना है, बल्कि जब मसाला भुन जाएगा तो उसके बाद हम सारा rajma डाल देंगे और पानी भी डाल देंगे इसको गलने के लिए, जिससे rajma गल जाए। और ये वाला rajma जो है बहुत ही ज़्यादा यम्मी रेसिपी है, बहुत टेस्टी बनता है। अलग उबाल कर जो बनाते हैं ना, पता है उसमें इतना टेस्ट नहीं आता है। तो आप इस तरह से भी एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। फिर खूब सारा हरा धनिया, हरी मिर्च काट लीजिए जब तक rajma गल रहा है, क्योंकि फिर इसमें लास्ट में डालना है ये। और मैंने चावल भी भिगो कर रख दिए थे, क्योंकि rajma rice ही सब खाना पसंद करते हैं और जो लोग रोटी खाएंगे उनके लिए रोटी भी बना दूंगी। और आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं प्लीज़ कमेंट्स में बताया कीजिए। और देखिए कितना क्रीमी क्रीमी, अ, rajma बना है, बिल्कुल गल गया है। इसको थोड़ा सा घोट देंगे, है ना। फिर डालेंगे इसमें हरी मिर्च और हरा धनिया, और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है हरे धनिया की। तो रमज़ानों में सारे दिन ही, अ, वो नहीं खाना है चिकन या मटन, कभी-कभी दिल करता है कि कुछ दाल या कुछ इस तरह से हो जाए, तो rajma भी बना कर देखिएगा। अब इधर राइस भी बन रहे हैं। तो अगर आप मेरे, अ, चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और Ramadan स्पेशल रेसिपी जो है वो शाम में मिलने वाली है इंशाल्लाह। और देखिए बच्चों ने कितनी अच्छी रमज़ान के लिए डेकोरेशन की है। और फरहाना है वो मेरे पास आती है ट्यूशन पढ़ने के लिए, उसने बहुत मेहनत की है। तो सब बच्चों ने मिलके बहुत अच्छी डेकोरेशन कर दी है। और मैं।